Hello everyone, welcome to ixamBee. मेरा नाम है अश्विनी पुंडी और मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आप सभी जानते हैं कि cbse ने अपने काफ़ी सारी वैकेंसीज जो है वो निकाली हैं। उसमें आपकी grade group A, group B की जहाँ पर उसमें काफ़ी सारी पोस्ट हैं, लेवल टेन तक की जॉब उसमें जो है उन्होंने वो निकाली हुई है, जिनकी अभी एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो ऑनगोइंग है और अभी काफ़ी टाइम है आपके पास उस एग्ज़ाम को, को अच्छे से पढ़ने के लिए, समझने के लिए। और इसी बीच इलेक्शन की डेट्स भी आ चुकी हैं, तो आप उससे आप एग्जाम का आइडिया भी लगा सकते हैं कि एग्जाम कब होंगे। तो कुल मिलाकर दो से तीन महीने आपके पास प्रॉपर हैं इस चीज़ को यहाँ से यूटिलाइज करने के लिए, इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए। हालांकि पोस्ट जो है बहुत कम है, बट वो मैटर नहीं करता है, क्योंकि आपको इंडिविजुअली एक पोस्ट चाहिए होती है और इतने अच्छे लेवल पर अट्ठारह पोस्ट होना, बीस पोस्ट होना अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है। तो उसको आप यूटिलाइज कीजिए। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। बात हम यहाँ पर करने वाले हैं जो आपका cbse ने यहाँ पर जो वैकेंसीज निकाली है आपकी assistant secretary administration pay level ten, जैसे कि मैंने मैंने कहा कि लेवल टेन की आपकी जॉब है, उसकी जॉब प्रोफाइल के बारे में कि आपको यहाँ पर काम क्या करना होगा, आपको यहाँ पर चीजें जो है वो किस तरह से करनी है, क्या आपका यहाँ पर काम रहने वाला है, इसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आप, ये आपका online applications are invited for the direct recruitment of India of all India competitive examination. Details of post आपके सामने गिवन है। टोटल आपके पास अट्ठारह पोस्ट है, दस यूआर में है, एक ईडब्ल्यूएस में, ओबीसी एनसीएल में चार, एससी में दो, एसटी में एक। और एज जो है ये बहुत बड़ा पॉइंट है आपका एज का यहाँ पर, कि एज जो है आपके यहाँ पर पैंतीस साल है। पैंतीस साल उम्र जितने भी यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं, अभी हाल में ही सीएसआईआर का एग्जामिनेशन हुआ था, वहां से काफी बच्चों ने एग्जाम दिया था। तो कैसे आपको चीजें यहाँ पे मैनेज करनी है, और मैं आपको यहाँ, यहाँ अगर मैं आपसे कोर्स की बात करूँ ना, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम लेवल है। बहुत सारे सब्जेक्ट्स जो हैं वो आपको यहाँ पर कॉमन देखने के लिए मिलेंगे। एलिजिबिलिटी आपके यहाँ पर, यहाँ पर आपके लिए बहुत बढ़िया है, तो मौका आपके लिए बहुत अच्छा है। यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए, तो ये स्टार्ट हो चुके हैं बारह मार्च से ग्यारह अप्रैल तक ये चलने वाले हैं। ठीक है जी, और पैंतीस साल आपके यहाँ पर एज है, और आपसे यहाँ पर सिर्फ एक बैचलर में डिग्री मांगी गई है, इसके अलावा आपसे कुछ भी नहीं मांगा गया। सबसे बड़ी बात यह है, जो यहाँ पर बाकी सारी पोस्ट है वहां पर कुछ ना कुछ आपसे स्पेशलाइजेशन जो है मांगा गया है या फिर आपसे एक्सपीरियंस मांगा गया है। यहाँ पर आपसे ऐसा कुछ भी नहीं, जो कुछ भी नहीं मांगा गया। ठीक, बात करते हैं सिलेबस के एग्जाम पैटर्न की। तो एग्जाम पैटर्न और सिलेबस दोनों यहाँ पर मेंशन्ड है, वहां से आप उस चीज का आप आइडिया लगा सकते हैं। आपके यहाँ, यहाँ पर तीन आपकी चीजें होंगी। आपका ऑब्जेक्टिव है, सेकंड आपका टीयर टू जो होगा वो आपका रिटर्न होगा, थर्ड आपका यहाँ पर इंटरव्यू है। क्लियर है चीजें। तो लेवल टेन की जॉब है, अस्सी नब्बे हजार रुपए आप यहाँ पर मिलने वाले हैं, तो आ, भाई मजाक बात तो नहीं है, पेपर अच्छा ही आएगा, ऑब्वियसली बात है, है ना। इसमें करंट अफेयर्स है तीस नंबर का, रीजनिंग है आपकी तीस नंबर की, तीस क्वेश्चन सॉरी साठ नंबर के, आपकी क्वांट्स आएगी आपके साठ नंबर की, हिंदी अलग से है, इंग्लिश अलग से है तीस तीस नंबर की, और आपकी बेसिक आपके पास कंप्यूटर आपका होना चाहिए जो आपका साठ नंबर का है। ठीक है, इसको आप पार करेंगे ढाई घंटे में।
ऑब्जेक्टिव को, फिर आप चलेंगे यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन की ओर, जिसमें आपका है करंट अफेयर्स और आपके जनरल अवेयरनेस ऑफ इकोनॉमिक्स है, social, political, science, history, geography, Indian education system and school boards, ठीक है। तो ये वाला पार्ट उसमें थोड़ा सा आपके लिए नया है। Part two, administrative theories, administrative behaviour, principles of organisation, personal administration, financial administration, accountability and control, public policy planning, techniques of administrative improvement and administrative reforms. Third में है पॉलिटी वाला पार्ट पूरा का पूरा, जिसमें आपका एथिक्स है, इंटीग्रिटी, एप्टीट्यूड है। सीएसआर में वापस जाइए, वही आपसे यहाँ पर चीजें पूछी गई थी। एंड लास्ट में आपसे यहाँ पर एसे राइटिंग है हिंदी और इंग्लिश में, हिंदी और इंग्लिश है, तो हिंदी में या फिर इंग्लिश में, ठीक है जी, क्लियर है चीजें। अब बात करते हैं, इतनी सारी मेहनत आपके सामने क्यों हो रही है, इतनी सारी मेहनत आपको क्यों करनी है, किस चीज के लिए करनी है। ऑब्वियस सी बात है, पैसा मिलेगा आपको बहुत सारा, यहाँ पर इज्जत मिलेगी। काम क्या करना होगा वो इंपॉर्टेंट चीज है। काम यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले क्या है, ऑब्वियसली आपको, आपको जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑपरेशंस हैं वो आपको यहाँ पर देखने होंगे। इसमें आपका पूरा का पूरा मैनेजमेंट, पूरे एडमिनिस्ट्रेशन का सुपरविजन जो भी cbse में होता है उसके साथ जो भी काम करते हैं, सारे के सारे प्रोसेस जो है वो स्मूथली चल रहे हैं, एफिशिएंटली चल रहे हैं। और इसमें आपका जो स्टाफ आपके अंडर जो काम कर रहा है, मतलब ओवरऑल आप सबके हेड हैं, आपको एक प्रोसेस को फॉलो करना है कि यहाँ पे चीजें जो है वो स्मूथली ऊपर से नीचे या फिर नीचे से ऊपर तक जा रही हैं, चाहे वो स्टाफ हो, चाहे वो स्कूल्स हो, चाहे वो cbse हो, चाहे वो, अ, बच्चे हो, ठीक है। <coughs> आगे बात करते हैं implementing educational policy and programmes. जो भी एजुकेशनल पॉलिसीज आई हैं, अभी एनईपी आया था, है ना, या फिर आपको कोई, अ, बोर्ड के एग्जाम में आपको कुछ नई पॉलिसी अगर इंप्लीमेंट करनी है, वो आपको चीजें देखनी पड़ेंगी। प्लानिंग है, एग्जीक्यूशन है और आपको मॉनिटरिंग करना है जितने भी आपके करिकुलम जो भी आपके चल रहे हैं। आगे बात करें, कोऑर्डिनेट करना है आपको डिपार्टमेंट को और cbse में। cbse के साथ काफी सारे डिपार्टमेंट जो है वो, अ, अ, मिले होते हैं ताकि मिलजुल कर वो काम कर सकें बच्चों के लिए, एक सोसाइटी के लिए। तो उन डिपार्टमेंट्स के साथ आपकी क्या चीजें चल रही हैं, क्या क्या चीजें आपकी, अ, प्रोसेस में है, क्या क्या डिले चल रहा है, क्या फिर किसको जल्दी कराना है, ये सारी बातें आपकी आएँगी इस वाले पार्ट में। नेक्स्ट बात करेंगे हम handling communications with other educational institution and government bodies. अब जो बाकी सारे जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, मान लीजिए आईआईटी है आपका, या फिर जो बहुत सारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो आपके सेमिनार वगैरह कराते हैं, बच्चों की करियर काउंसलिंग होती है, वो सारा काम भी आपके अंडर से होते हुए निकलेगा कि हाँ कहाँ पर चीजें किस तरह से आपको मैनेज करानी है, ठीक है। गवर्नमेंट बॉडीज होगी आपकी, ठीक है जी, वहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन देना, उनको कंप्लायंस अश्योर करना, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर देखनी होती हैं। एंड आपका ensuring compliance with the educational standards and regulation, आपके जो एजुकेशनल स्टैंडर्ड्स हैं, आपने जो आपने जो रूल्स बनाए हैं वो ठीक ठाक चल रहे हैं, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही, कोई आपको इशू नहीं आ रहा है निकल वहाँ से चीजों को होने में। आपके सारे रूल्स फॉलो कर रहे हैं, cbse जो भी बच्चों के वेलफेयर के लिए रूल्स है उनको फॉलो कर रहा है, वो चाहे किसी भी स्टेट में हो या फिर कैसे भी हो, अपने मतलब पहली पहली बात है कि बच्चों को वो चीज़ तब मिलेगी जब वो चीज़ स्कूल तक पहुंचेगी, है ना। cbse ने एक चीज़ ऑथराइज की, वो स्कूल तक पहुंचनी चाहिए, स्कूल के बाद फिर वो बच्चों तक पहुंचती है। तो आपका काम क्या है, cbse से जो चीज़ पास हो रही है वो अपनी जो जगह है वहां तक पहुंचे, है ना। तो ये सारी चीजें जो है आपको वो देखनी है। ये आपका बेसिक ओवरऑल काम होता है। बेसिक आपको एडमिनिस्ट्रेशन जो होता है उसको देखना होता है, सारी चीजें आपको जो है वो मैनेज करनी होती है, वो देखनी होती है, ठीक है। ये प्रॉपरली एक इंफॉर्मेटिव वीडियो है, इसमें कोर्स का, को सेल करने का, कुछ भी करने का मेरा यहाँ पर कोई मोटिव नहीं है। हाँ, अगर आप इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो कर रहे हैं, करना चाहते हैं, नहीं तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। क्योंकि अगर हमें भी चीज़ स्टार्ट करनी है आपके लिए, देखो अट्ठारह वैकेंसीज है, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी आप लोगों को भी, हम लोगों को भी। बट हाँ, अगर आपको यकीन ना हो इन चीज़ों में तो पिछले छः महीने में, आठ महीनों में हमने आपके लिए ई एम आर एस में आपके लिए, हमने आपके लिए बहुत कुछ किया, हमने आपके लिए आपका डबल ए एग्जाम आया था उसमें हमने आपके लिए बहुत कुछ किया, सी एस I R आया था वहां से हम आपके लिए बेस्ट कंटेंट लेकर आए। तो अगर आप चाहते हैं इसमें कि आपके लिए बेस्ट कंटेंट आए और हमारे हमेशा जो चीज़ें हैं, एग्जाम भी 50% फास्टर होती है, 50% आपके लिए एफिशिएंट होती है, आपको पढ़ाने में बहुत हेल्प करते हैं हम लोग हर चीज़ में। तो अगर आप वो चीज़ चाहते हैं हमसे और आप चाहें तो आप सी एस I R में एक बार जाइए, आप जो हमारा वीडियोस का सेक्शन है वहाँ पे आप प्लेलिस्ट में आप जाइए, जो पुराने लाइव है उनमें जाइए, बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पर कमेंट किया हमारे कंटेंट के रिगार्डिंग, वो सारी चीज़ें आप खुद से देखिए और उसके बाद फिर आप कमेंट कीजिएगा कि इस जॉब में आपको कितना इंटरेस्ट है। और डिपेंड, देखो मैं यहाँ पर कोई गूगल फॉर्म नहीं, नहीं डलवा रहा हूँ, सिर्फ आपके कमेंट है। अगर आपके कमेंट आते हैं और देखिए आप किसी भी चीज़ को स्टार्ट करने के लिए हमें बहुत सारे आपका सपोर्ट चाहिए होता है। मैक्सिमम कमेंट का मतलब मैक्सिमम आपके कोर्स के रिगार्डिंग चीजें सारी यहाँ पर होंगी। तो आप देखिए, आप यहाँ, आपको यहाँ पर इंटरेस्ट है। पहली बात तो ये आम, आम एस्पिरेंट का मतलब यहाँ पर मेरा मतलब ये नहीं कि मैं ऐसे जीडी के बच्चों की बात करूं, बट हाँ अगर आप सी एस I R से अभी निकल कर आए हैं और आप एक यूपीएससी एस्पिरेंट भी हैं तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और कीजिए, फॉर्म भरने में कोई इशू नहीं है। और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए रिगार्डिंग द कोर्स, हम आपकी हेल्प यहाँ पर जरूर करेंगे उस चीज को लेकर, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में जो बताने के लिए, कोई गूगल फॉर्म, कोई गूगल फॉर्म नहीं है, कोई कोर्स का वो नहीं है, बस कमेंट कीजिए, आप कमेंट करेंगे हम उसके बाद फर्दर एक्शन लेंगे और जितने जल्दी आप कमेंट करेंगे उतनी जल्दी हम चीजों को यहाँ पर आगे आपके लिए लेकर आने वाले हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सब लोग अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। All the best, thank you.